तो देखो इस वाले क्वेश्चन में देखो बच्चों, ये एक, ये भी ग्राफिकल क्वेश्चन है, ग्राफ से रिलेटेड करता है। V और E का अगर मैं ग्राफ बनाऊं तो gravitational potential and field of a distance r from the centre of a uniform solid sphere. तो अगर सॉलिड स्फीयर है उसका ग्राफ बनाया जाए V और E का, तो क्या दोनों डिसकंटिन्यूअस फंक्शन आते हैं? तो सबसे पहले आप ग्राफ बना के देख लो एक बार, ठीक है। तो अगर एक सॉलिड स्फीयर है, ये सॉलिड स्फीयर है और इसके सेंटर से अगर मैं जाता हूँ, ठीक है, इसके सेंटर से dot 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 dot, तो मैं electric field gravitational field versus R का मैं प्लॉट बनाता हूँ। तो अंदर में ग्रेविटेशनल फील्ड का फार्मूला आपको पता होगा, जो लोग पढ़ाई करते होंगे उनको पता होगा कि अगर ये स्फीयर है तो आर डिस्टेंस पे ग्रेविटेशनल फील्ड की जो वैल्यू होती है वो होती है जी मास, ठीक है, mass of the sphere small R capital R का पी, मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता अंदर में। तो जो प्लॉट आता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का, जैसे ही सेंटर से दूर जाओगे ये ग्राफ्स ऐसे बढ़ेगा और बढ़ते बढ़ते मैक्सिमम होगा और without any break the graph goes to infinity. तो ये क्या है, एक कंटिन्यूअस कर्व है, कंटिन्यूअस कर्व है, कहीं कोई ब्रेक नहीं है। तो ये वाली चीज़। दूसरा, अगर पोटेंशियल बनाओगे तो पोटेंशियल का ग्राफ अगर बनाओगे तो यहाँ से तुम देखोगे अगर एक सॉलिड स्फीयर है और अगर अंदर में जो पोटेंशियल का कर्व आता है सेंटर से यहाँ से जाओगे इन्फिनिटी को, तो जो पोटेंशियल का प्लॉट आता है वो कुछ, वैसे तो पोटेंशियल निगेटिव होता है तो मैं इस कोऑर्डिनेट में बना देता हूँ, तो कुछ ऐसा आता है पोटेंशियल सॉलिड स्फीयर का, ठीक है। तो ये जो ग्राफ होता है, ठीक है, ये जीरो कॉमा जीरो, ये सेंटर पर पोटेंशियल मैक्सिमम होता है, ठीक है, और धीरे धीरे घटता चला जाता है। और ये कुछ पैराबोला और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला से मिल के बना होता है ये ग्राफ। तो <clears throat> तुम देखोगे कि ये दोनों जो कर्व हैं वो कंटिन्यूअस कर्व हैं, ये भी क्या है, कंटिन्यूअस कर्व है। आई होप कि ये पूरा पढ़े होगे आप, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा कोई बात नहीं है, मतलब ये दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, both statement are wrong, that is D option सही है, बोथ आर रॉन्ग, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट बन जाता है।